नमस्कार, मैं प्रिया तायल, आप देख रही हैं next9newsnation। केंद्र सरकार ने डिजिटल एडवर्टाइजमेंट में मोनोपॉली के गलत इस्तेमाल के मामले में google जैसे सर्च इंजन के खिलाफ कदम उठाने का मन बना लिया है और इन योजनाओं को अंतिम रूप देने में लगी है। google पर आरोप है कि वो मीडिया हाउसेस के डिजिटल कंटेंट पर भारी भरकम एड रेवेन्यू कमाता है, लेकिन पब्लिशर के साथ उचित मात्रा में इसे शेयर नहीं करता। इससे पब्लिशर को भारी नुकसान हो रहा है। केंद्र सरकार के इस कदम से बिग टेक और भारतीय मीडिया के बीच रेवेन्यू शेयरिंग की व्यवस्था में फेयरनेस आने की उम्मीद है। खबरों की माने तो मीडिया का कहना है कि इंडियन लीडरशिप सही कदम उठा रही है। ये कदम वैसे ही है जैसे कई और लोकतांत्रिक देशों ने उठाए गए हैं। मीडिया इंडस्ट्री के लीडर google जैसे बिग टेक के बिल्कुल भी खिलाफ नहीं है, वे केवल उनकी अनफेयर बिजनेस प्रैक्टिस के खिलाफ है। जानकारों की माने तो बिग टेक के एकाधिकारवादी रवैये का मुद्दा भारत तक ही सीमित नहीं है, ये ग्लोबल लड़ाई बनी हुई है। कई देशों में न्यूज एस्टेब्लिशमेंट इंडस्ट्री ऐसी प्रैक्टिस की शिकार रही है। जैसे जैसे इस तरह की प्रैक्टिस सामने आ रही है, कानून और जुर्माने आदि के माध्यम से देश इससे निपटने और उस पर अंकुश लगाने का तरीका खोजने लगी है। फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों ने इससे निपटने के लिए एक कानून बनाए हैं। हाल ही में कनाडा ने भी ऑनलाइन न्यूज एक्ट पास किया है। अब देखना होगा कि केंद्र सरकार अब जो कदम उठाने जा रही है उससे पब्लिशर को कितना फायदा होता है और google उन जो योजनाएं लाएगी और जो नियम लाएगी उनका google कितना मानता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की बाकी बड़ी खबर देखने के लिए जुड़े रहिए next9newsnation के साथ।